पर्दा जो है वो मरुवस्थलिये संस्कृति का अंग है कल्चर किसमे डिपेंड करेगा खाना और कपला किसमे डिपेंड करेगा भूगोल पे आधुनिक पूर्व्यूग प्री मॉडन वर्ड मैं धर्म की दो भूमिका एक भूमिका सम्विधान की तो आप देखेंगे ती समाजिक नियम है राजनीतिक नियम है आर्थिक नियम है ये बात दिमाँ में बठा लिजेगा कि आधुनिक यूग पूर्व से धर्म की दो भूमिका एक सम्विधान और दूसरा मनुष्य का उध्धान धर्म का उद्धेश ही है मानों को इंद्रियों से उठा कर चैतन्य पर बिठा देना मानों को भगवान जो भगवत्ता को उपलब्ध हो जाए इसलिए तो इस देश में भगवान की धाना पैदा हुई जो भगवत्ता को उपलब्ध हो जाए चैतन्य को उपलब्ध हो जाए माई योरोप में था तो हमसे एक आद्मी ने बूचा यार तुम्हारे देश में भगवान बहुत पैदा उए मेने का फ़र्मूला है हमारे पास का कौन से फ़र्मूला मेने का द्"; का ये कौन से फ़र्मूला है अरे मैंने का तुमनों वातित हो आज से आ रहे हो बहुत आदिम काल से आ रहे हो भगवत्ता का सूतर है हमारे पास द्विज्ज एक जनम मा देगी जब व्यक्ति इंदरियों पर रहेगा और दूसरा जनम गुरु देगा जब व्यक्ति चीतना पर पहुंच जाएगा तो धर्म के दो उद्देष आधुनिक यूग से पूर में एक समविधान का उद्देश और एक व्यक्ति का उद्थान लेकिन आधुनिक यूग में जो समविधान का उद्देश था वो खतम हो गया क्यों क्योंकि man made constitution आ गया मानो रचित समविधान तो धर्म की वह भूमी का हो गई? बड़ा जग्डा है इस बात को लेगा हमारे धर्म में लिखा एसा कपडा पहनो हमारे हदर में लिखा अरे भया कपडा और खाना भोगोल हो साउदी अरब के लोग पालक नहीं खातेoral कहां से खाएं Development होती ही नहीं तो कहां से खाएं पालक ठाने के लिए पालक होना भी तो चाहिए मर्वस्थल में कहां लौकी होगी कहां कद्दू होगा तो मर्वस्थल में मायन्स खाना मजबूरी है उनकी जीवन की सर्वाइवल का एक महत्पूर अंग है अरे यॉरप के लोग शराब पीते हैं तुम्हारे लिए शराब है उनके लिए दवा है कैसे कैसे शराब कैसे ओल्ड मॉंग अब अगर डेजर्ट में कोई ओल्ड मॉंग पीएगा मर्वस्थल में जहाँ टंपरेचर 50 डिगरी सेल्शियस है वो डेट मॉंग हो जाएगा मर जाएगा बाहर का टंपरेचर 50 डिगरी सेल्शियस और बाहर का टंपरेचर 50 डिगरी और तुमने अंदर और गर्मी भर ली खतम लेकिन रूस का आदमी अगर वोड का नहीं पिएगा तो नहीं जी पाएगा क्योंकि बाहर का टेंपरेचर है माइनस 40 डिग्री तो वोड का जो है वो रूस के संस्कृति का हिस्सा है अच्छा भीया हाँ धर्म अब धर्म सम्विधान नहीं रहा अब मानव रचित सम्विधान है मैं विश्यतिहास पर आउँगा तो मैं उसकी चर्चा करूँगा कैसे इसकी शुरुवात हुई क्या है पहला सम्विधान किसका लिख कर बाहर आया अब धर्म का उद्देश लेकिन एक बड़ा महत्रपूर उद्देश है धर्म का